जिन्दगी में आती मुश्किलों से डर कर वो कभी हार मानते नहीं, जो अपने जजबे के उच्साह को मारते नहीं। जीत उनकी निश्चित होती है, जो मुसीबत से डरना जानते नहीं। और इनहीं मुश्किलों पर जीत हासिल की है सेफ शॉप राइजिंग स्टार के निडर एवं साहसी लीडर मिस्टर राजकुमार जी यादव ने। राजकुमार जी का जन देश के सरवोच पदों में से एक इनजनार में यानि एक फोजी के घर में हुआ। राजकुमार के पिता जी राम निवास एक फोजी थे। राजकुमार जी को एक भाई और एक बहन भी है। राजकुमार जी की माता जी का नाम श्रीमती वीरमती देवी है जो एक ग्रेडी है। राजकुमार जी बचपन से ही बड़े सपने देखने वालों में से थे। महनती थे और उनकी आखों में कुछ बड़ा कर गुजरने का जजबा हमेशा से दिखता था। उनके इसी गुड की मुरीद हो उनके पिता जी ने उनका एड्मिशन उनही के गाउं मोखुता के एक प्राइविट स्कूल में करवाया। कक्षा पांचवी तक से उसी स्कूल में थे। उसके बाद साथवी से आठवी तक डाबला और नौवी से बारवी तक की पढ़ाई उन्होंने चिडावा से की। बारहवी के बाद की पढ़ाई राजकुमार जी ने पीजी कॉलेज नारनौल से की। राजकुमार जी ने अपना ग्रैजुएशन पूरा किया और फिर आईटी बीपीफ याने इंडो तिब्वितन बॉर्डर पुलिस फोर्स जोईन किया as a head constable radio operator। वक्त बीटता गया और इसी दौरान राजकुमार जी के माता पिता ने उनकी शादी का निर्णे लिया। अंतरा रखा गया। इसके बाद उन्हें एक और बेटी हुई जिसका नाम रीती है। अब सरकारी जौब होने के चलते राजकुमार जी की कई बार यहां से वहां देश के विभन हिस्सों में पोस्टिंग होती थी। ऐसी ही अरुनाचल से उनकी पोस्टिंग होई थी चंडीगड जहां उनकी मुलाकात होई उन्ही के गाओं के निहाल सिंग जी से और यही वो खुश नसीब मीटिंग थी जिसके बाद राजकुमार जी की जिंदगी ने एक नया मूर लिया। निहाल सिंग जी की वज़े से ही राजकुमार जी को सेफ शौप का प्लान देखने का सौभाग प्राप्त हुआ जिसको देखने पढ़ने और समझने के बाद राजकुमार जी को यकी नहीं हो रहा था कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। इसके बाद राजकुमार जी ने ड्यूटी के साथ ही सेफ शॉप को समय दिना शुरू किया और इसके बारे में घर और अपने दोस्तों को भी बताए आम करना शुरू को समय दोस्तों को समय दोस्तों को भी बताए इंद्रपाल जी से मिलने के बाद उन्हें अंदर से एक आवाज आई कि नसीब बालों को नसीब होते हैं ऐसे मौके और इंसान अपने फैसलों से ली गई रिस्क से ही बड़ा होता है और फिर क्या था बारा साल और दस महिने की ड्यूटी को रिजाइन कर उन्होंने कदम रखा सेफ शौप की उस दुनिया में जहां उनके और उनके परिवार के खुशियां पल के बिचाएं उनका इंतजार कर रही थी लोग जुड़ते गए और कारोबार बढ़ता गया इसके बाद राजकुमार जी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा वे कंपनी के टारगेट अचीव करते गए वो सिल्वर बने उसके बाद गोल्ड और फिर परल बने तोपाज, एमरेल्ड, ओपल और आज वो राइजिंग स्टार के डाइमंड लीडर बनने जा रहे हैं आज राजकुमार जी को सेफ शॉप के राइजिंग स्टार की टीम की वज़े से देश भर में जाना जाता है आज उन्होंने इस सेफ शॉप कंपनी के धम पर अपनी ड्रीम कार विटारा ब्रिजा खरी दी बेन सारे अचीवमेंट का श्रेयर देश के सबसे देज बढ़ती कंपनी सेफ शॉप और उनके अपलाइन गुरू निहाल सिंग, इंदरपाल सिंग, पियार चौधरी और महा गुरू नर्सिंग ग्रेवाल को देते हैं अपने जंदगी में इतना बड़ा रिस्क लेकर अपने सपनों को पूरा करने वाले एनरजेटिक और स्टाइलिश राइसिंग स्टार के डाइमंड लीडर राजकुमार जी को सल्यूट है वक्त से आगे जाते हैं जो अपरब का तर लिखते हैं मंजिल पुझी बनाते हैं दुफानों से लरते हैं साहस पहने चलते हैं लीडर्स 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 लीड